हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में विज्ञान का Question Bank हम आपको बताएंगे। 2016 में विज्ञान का परीक्षा हुआ था तो दो पालियों में हुआ था, प्रथम पाली और द्वितीय पाली में। तो प्रथम पाली में 20 ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा गया था, तो उसी को हम बताएंगे। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि previous year question paper से बहुत सारे प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में रहते हैं। तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। अगर इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो हम अपने वेबसाइट पे अपलोड कर चुके हैं, तो क्लास खत्म होने के बाद आप हमारे वेबसाइट से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आता है तो बेल आइकन को दबा के ऑल पे कर लीजिएगा, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस सिद्धांत पर कार्य करता है। ए ऑप्शन है ऊष्मीय, बी ऑप्शन है चुंबकीय, सी ऑप्शन है रासायनिक, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस सिद्धांत पे कार्य करता है, तो ऊष्मीय सिद्धांत पे कार्य करता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, तो V equal to I R होता है। तो यहाँ से आपको R का मान निकालना है, तो I इधर गुणा करता है तो बराबर की इधर आके क्या करेगा, भाग करेगा, यानी V बटा I बराबर क्या हो जाएगा, R हो जाएगा। इसे सीधा लिख देंगे तो ये हो जाएगा R equal to V बटा I। तो यहाँ पे C वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है। ए ऑप्शन है दिष्ट धारा, बी ऑप्शन है प्रत्यावर्ती धारा, सी ऑप्शन है दोनों, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है, तो बैटरी से दिष्ट धारा प्रवाहित होती है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि दाढ़ी बनाने में किस प्रकार का दर्पण का उपयोग किया जाता है। ए ऑप्शन है अवतल दर्पण का, बी ऑप्शन है उत्तल दर्पण का, सी ऑप्शन है समतल दर्पण का, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दाढ़ी बनाने में किस प्रकार का दर्पण का उपयोग किया जाता है, तो अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पांच नंबर। पांच नंबर प्रश्न है कि विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है। ए ऑप्शन है वोल्ट, बी ऑप्शन है एम्पियर, सी ऑप्शन है कूलाम्ब, डी ऑप्शन है वाट। तो यहाँ पे आपको बताना है कि विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है, तो विभवांतर का एसआई मात्रक वोल्ट होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण 20 प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है और अभी तक आप हमारे ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो इस नंबर पे आपको बोल देना है कि सर हमें ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर। छः नंबर प्रश्न है कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं। ए ऑप्शन है एक, बी ऑप्शन है दो, सी ऑप्शन है तीन, डी ऑप्शन है चार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं। तो प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि एक वोल्ट क्या कहलाता है। ए ऑप्शन है एक जूल प्रति सेकेंड, बी ऑप्शन है एक जूल प्रति कूलम, सी ऑप्शन है एक जूल प्रति एम्पियर, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि एक वोल्ट क्या कहलाता है, तो एक जूल प्रति कूलम कहलाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि श्वसन किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है। ए ऑप्शन है उपचयन, बी ऑप्शन है संयोजन, सी ऑप्शन है ऊष्माक्षेपी, डी ऑप्शन है ऊष्माशोषी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि श्वसन किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है, तो उपचयन है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि कौन विद्युत का सर्वोत्तम सुचालक है। ए ऑप्शन है सी यू यानी कॉपर, बी ऑप्शन है ए जी यानी चांदी, सी ऑप्शन है ए एल यानी एल्यूमिनियम, डी ऑप्शन है एफ ई यानी लोहा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन विद्युत का सर्वोत्तम यानी सबसे अच्छा चालक है। तो ए जी यानी जो चांदी होता है ये विद्युत का सर्वोत्तम चालक होता है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि आवर्त सारणी के उदग्र स्तंभ को क्या कहा जाता है। ए ऑप्शन है वर्ग, बी ऑप्शन है आवर्त, सी ऑप्शन है अपरूप, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आवर्त सारणी के उदग्र स्तंभ को क्या कहा जाता है, तो वर्ग कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन उपधातु है। ए ऑप्शन है एफ यानी लोहा, बी ऑप्शन है सी यू यानी कॉपर, सी ऑप्शन है एन आई यानी निकेल, डी ऑप्शन है एस बी यानी एंटीमनी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन उपधातु है, तो एस बी जो एंटीमनी होता है ये उपधातु होता है।
यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि पीतल है। ए ऑप्शन है धातु, बी ऑप्शन है अधातु, सी ऑप्शन है मिश्र धातु, डी ऑप्शन है उपधातु। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पीतल है तो पीतल क्या है, तो पीतल एक मिश्र धातु है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि अम्लीय विलयन का पीएच मान होता है। ए ऑप्शन है सात, बी ऑप्शन है सात से कम, सी ऑप्शन है सात से अधिक, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि अम्लीय विलयन का पीएच मान होता है तो सात से कम होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और उदासीन विलयन का पीएच मान सात होता है और क्षारीय विलयन का पीएच मान सात से अधिक होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि सरलतम हाइड्रोकार्बन है। ए ऑप्शन है मीथेन, बी ऑप्शन है इथेन, सी ऑप्शन है प्रोपेन, डी ऑप्शन है ब्यूटेन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सरलतम हाइड्रोकार्बन है, तो सरलतम हाइड्रोकार्बन मीथेन होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बीस प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बता रहे हैं, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि कुटपाद किसमें पाया जाता है? ए ऑप्शन है पैरामीशियम में, बी ऑप्शन है युगलिना में, सी ऑप्शन है अमीबा में, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कुटपाद किसमें पाया जाता है, तो जो कुटपाद होता है ये अमीबा में पाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन किसके द्वारा होता है? ए ऑप्शन है पत्तियों के द्वारा, बी ऑप्शन है फूलों के द्वारा, सी ऑप्शन है तना के द्वारा, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन किसके द्वारा होता है, तो फूलों के द्वारा होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन उत्सर्जी अंग है? ए ऑप्शन है वृक्क, बी ऑप्शन है अग्न्याशय, सी ऑप्शन है आंख, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन उत्सर्जी अंग है, तो जो वृक्क होता है ये उत्सर्जी अंग होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर।
अठारह नंबर प्रश्न है कि शुक्राणु बनता है। ए ऑप्शन है वृषण में, बी ऑप्शन है मूत्राशय में, सी ऑप्शन है गर्भाशय में, डी ऑप्शन है अंडाशय में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि शुक्राणु बनता है तो शुक्राणु कहाँ बनता है? तो वृषण में बनता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है? ए ऑप्शन है वायु, बी ऑप्शन है मृदा, सी ऑप्शन है जल, डी ऑप्शन है जीवधारी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है। तो कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है? तो जीवधारी प्राकृतिक संसाधन नहीं है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अंतिम प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि इंसुलिन की कमी से क्या होता है? ए ऑप्शन है घेंघा, बी ऑप्शन है बौनापन, सी ऑप्शन है मधुमेह, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि इंसुलिन की कमी से क्या होता है। तो इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। 2016 में जो विज्ञान का परीक्षा हुआ था उसके प्रथम पाली के 20 ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बता चुके हैं और ये जो 20 ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ये आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा के लिए काफी महत्वपूर्ण है। अगर इसका आपको पीडीएफ चाहिए बिल्कुल फ्री में तो आप हमारे वेबसाइट पे अभी जाइए और वहां से इसका पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर लीजिए। और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.